हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का study iq पर। studyIQ के साथ आप लोग जुड़ चुके हैं। मैं शुभम सरथालिया एक और विषय पे, एक और टॉपिक पे बात करने के लिए आ गया हूं। दोस्तों आप चाहें तो इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम के माध्यम से मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है, कोई आपकी क्वेरी है, आप यहाँ मुझसे पूछ सकते हैं। इस विषय पे हम बात करने वाले हैं वो संबंधित है माननीय प्रधानमंत्री जी हाल ही में एक तीन दिवसीय दौरे पर यूरोपियन नेशंस में गए थे, जहां वो Nordic कंट्रीज के लीडर्स से मिले। इन कंट्रीज के लीडर्स को उन्होंने कुछ ऐसे गिफ्ट्स प्रेजेंट किए जो भारत के हैंडीक्राफ्ट, भारत की संस्कृति को रिप्रेजेंट कर रहे थे। ये गिफ्ट्स जो है वो क्या-क्या है, भारत के अलग-अलग राज्यों से ये गिफ्ट्स जो हैं वो मंगवाए गए थे, कौन से ये गिफ्ट्स हैं, क्या इनकी इंपॉर्टेंस है, इन सभी बातों पर विस्तार से चर्चा करेंगे। दोस्तों अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, आप बैंकिंग एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, आप सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट हैं, आप स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, इन सभी एग्जाम्स को कवर करते हुए studyIQ पर बेहतरीन स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल है। दोस्तों ये कोर्सेज आपको बहुत ज्यादा हेल्प करने वाले हैं आपकी exam प्रिपरेशन में। इन कोर्सेज की मदद से आप अपनी प्रिपरेशन को बहुत बेहतर बना पाएंगे। आप studyIQ के किसी भी कोर्स पर तैंतीस प्रतिशत तक डिस्काउंट ले पाएंगे अगर आप यूज करते हैं ये कोड शुभ थर्टी थ्री। इस कोड का जरूर इस्तेमाल कीजिए, मैसिव डिस्काउंट्स आप ले पाएंगे। तो माननीय प्रधानमंत्री जो है वो, अ, हाल ही में बायलैटरल मीटिंग्स के लिए अलग-अलग, अ, देशों में, Nordic कंट्रीज में गए थे, जिसमें Denmark, Iceland, Finland, Sweden, Norway आदि, अ, कंट्रीज शामिल थी। कोपेनहेगन में माननीय प्रधानमंत्री जी ने अलग-अलग लीडर्स के, अ, अलग-अलग कंट्रीज के लीडर्स से, उनके हेड से मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने कुछ ऐसे गिफ्ट्स उनको प्रेजेंट किए जो भारत की कल्चरल डाइवर्सिटी, ट्रेडिशन को, हैंडीक्राफ्ट को और जो आर्टिसंस हैं उनकी एक्सपर्टीज को दर्शाते हैं। ये तीन दिवसीय विजिट थी Nordic कंट्रीज के, अ, के अंदर माननीय प्रधानमंत्री जी की। इस दौरान ये गिफ्ट्स जो है वो प्रेजेंट किए गए। क्या-क्या ये गिफ्ट्स हैं, देश के अलग-अलग रीजन से ये गिफ्ट जो है वो बिलोंग करते हैं। हर एक की अपनी एक स्पेशल इंपॉर्टेंस है और सिविल सर्विसेज और स्टेट पीसीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि ये सारे के सारे गिफ्ट्स जो हैं वो कहीं ना कहीं हैंडीक्राफ्ट या, अ, आर्ट एंड क्राफ्ट को स्टेट्स की रिप्रेजेंट करते हैं। तो इनसे संबंधित सवाल जो है वो हमको डेफिनेटली exam में देखने को मिल सकता है। दोस्तों ये गिफ्ट्स क्या-क्या थे, इसमें शामिल है पश्मीना का स्टॉल और पेपर मशी। पश्मीना स्टॉल और पेपर मशी, ये क्राफ्ट अगर आप जानते होंगे तो पश्मीना से समझ आता है ये क्राफ्ट जम्मू कश्मीर का है। तो जम्मू कश्मीर का पेपर मशी और पश्मीना स्टॉल जो है वो गिफ्ट किया गया। गुजरात की एम्ब्रॉयडर्ड वॉल हैंगिंग, कोफ्तगिरी ढाल फ्रॉम राजस्थान। ढाल जो होता है वो, अ, युद्ध करते समय आपने देखा होगा एक हाथ में तलवार और दूसरे हाथ में ढाल होती थी। ये ढाल जो है वो दुश्मन के हमले से, अ, बचाती थी। तो ये कोफ्तगिरी ढाल, ढाल जो है वो राजस्थान से संबंधित है। Brass tree of life from Rajasthan, silver meenakari bird figure from Banaras, Dokra art board from Chhattisgarh और रोगन पेंटिंग फ्रॉम गुजरात। दोस्तों यहां पर एक जम्मू कश्मीर की, दो गिफ्ट्स गुजरात से हैं।
दो ही गिफ्ट्स जो है वो राजस्थान से हैं, इसके अलावा बनारस और छत्तीसगढ़, ये वो रीजन्स हैं जहां से इन गिफ्ट्स को चुना गया। एक एक करके हर एक गिफ्ट की स्पेशलिटी समझेंगे, किस लीडर को कौन सा गिफ्ट दिया गया, क्या उसकी रेलेवेंस है, इन सभी बातों पर हम चर्चा करेंगे। दोस्तों जो गिफ्ट दिए गए उसमें शामिल है अ डोकरा बोट फ्रॉम छत्तीसगढ़। ये जो है ये डेनमार्क के क्राउन प्रिंस को माननीय प्रधानमंत्री जी ने गिफ्ट करी, ये है डोकरा बोट। कुछ इस प्रकार की बोट होती है जिसे कहा जाता है डोकरा बोट। दोस्तों ये डोकरा बोट जो है ये छत्तीसगढ़ के कल्चर को रिप्रेजेंट करती है। डोकरा क्या है? डोकरा एक प्रकार की आर्ट है जिसमें अलग-अलग मोल्ड से लॉस्ट वैक्स कास्टिंग टेक्निक से चीजें बनाई जाती है। ये एक नॉन फेरस मेटल कास्ट है using low lost wax casting technique. दोस्तों यहाँ पे समझना होगा ये लॉस्ट वैक्स कास्टिंग टेक्निक क्या होती है। ये करीब चार हजार साल से इस टेक्निक का इस्तेमाल किया जा रहा है अलग-अलग चीजें बनाने में। लॉस्ट वैक्स कास्टिंग टेक्निक जो है इसके बारे में हम पहले बात करेंगे। इसका नाम है लॉस्ट वैक्स। तो यहां पर वैक्स क्या है दोस्तों? यहां पर वैक्स जो है वो बी वैक्स की बात की गई है, मधुमक्खी का जो छत्ता होता है उसकी बात की गई है। इस टेक्निक में दरअसल होता क्या है, जो मधुमक्खी का छत्ता है उसके उस वैक्स को मेल्ट किया जाता है आग के ऊपर। जब उसको आग के ऊपर रखा जाता है वो पिघल जाता है, बिल्कुल तरल लिक्विड बन जाता है। उसके बाद उस गर्म तरल लिक्विड को एक बिल्कुल पतले से कपड़े में छान कर ठंडे पानी में डाल दिया जाता है। यानी कि इस वैक्स को मेल्ट किया, एक कपड़े के थ्रू इसको छाना और नीचे एक ठंडे पानी के बर्तन में ये वैक्स जो है वो गिर गया। दोस्तों जैसे ही इस पतले से, इस फाइन क्लॉथ के बीच से ये वैक्स निकल करके जाता है और ठंडे पानी में गिरता है, इसकी बिल्कुल पतली पतली वायर्स जैसी बन जाती है। जैसे पतली पतली वायर्स होती है वैसे ही वैक्स की वायर्स बन जाती है, क्योंकि जब तो वैक्स गर्म था वो लिक्विड था, लेकिन इससे निकलने के इमीडिएटली बाद वो ठंडे पानी में चला गया, वहां वो कम टेम्परेचर के कारण फ्रीज हो गया और पतली लंबी लंबी वायर्स जो हैं वो वैक्स की बन जाती है। अब इन वैक्स वायर्स का इस्तेमाल जो है वो किया जाता है पहले इससे कोई भी ऑब्जेक्ट हम बनाना चाहते हैं, क्योंकि ये पतली पतली वायर्स हैं, इनको हम किसी भी तरीके से मोड़ सकते हैं, मोल्ड कर सकते हैं। तो कोई भी ऑब्जेक्ट जिसकी हम इमेज बनाना चाहते हैं, इन वैक्स वायर से वो इमेज बनाई जाती है। हमने पतली पतली वैक्स लेकर के, पतली पतली वैक्स वायर्स लेकर के एक कोई भी इमेज जो है वो वैक्स की तैयार कर ली। इसके बाद क्या होता है दोस्तों, इस तैयार की गई वैक्स इमेज के ऊपर एक पेस्ट लगाया जाता है जो क्ले और सैंड का होता है। वैक्स वायर है, उसके ऊपर क्ले और सैंड का पेस्ट लगा दिया गया। जैसे ही वो क्ले और सैंड का पेस्ट सेट हो जाता है दोस्तों, अनडाउटेडली क्योंकि जिस तरीके से वैक्स जो है वो कोई दूसरी शेप ले सकता है, क्ले और सैंड का पेस्ट भी जब वो गीला होता है तो उसको जिस भी शेप में आप ढालना चाहे वो शेप उस तरीके की शेप ले लेता है। जब इस वैक्स के ऊपर क्ले और सैंड का पेस्ट लगाया जाएगा तो जो एग्जैक्ट शेप इस वैक्स की होगी वही शेप जो है वो क्ले भी ले लेगी। उसके बाद क्या करते हैं दोस्तों, जैसे ही ये क्ले का पेस्ट लगाया जाता है, इस पूरे के पूरे सेटअप में एक छोटा सा होल रख दिया जाता है, अंदर एक सुराख कर दिया जाता है। वो क्यों कर दिया जाता है? जैसे ही ये पेस्ट ड्राई होता है, सूख जाता है, ये शेप ले लेता है उस वैक्स की, उस वैक्स इमेज की जो हमने तैयार किया था। अब हम क्या करते हैं, इस पूरे के पूरे सेटअप को दोबारा से गर्म करेंगे। इसके अंदर क्या है, अंदर वैक्स है और ऊपर क्ले और सैंड का पेस्ट है जो कि अब सूख चुका है, उसने एक ठोस शेप जो है वो ले लिया। दोस्तों जैसे ही हम इस पूरे के पूरे ऑब्जेक्ट को हीट करेंगे, अंदर मौजूद वैक्स जो है वो पिघलना शुरू हो जाएगी। और ये वैक्स जो है, आपको याद होगा मैंने आपको बताया कि एक छोटा सा होल रखा जाता है उसके अंदर, उस छोटे से होल से ये वैक्स बाहर आ जाती है। अब हुआ क्या, इस क्ले के पेस्ट ने, इस क्ले और सैंड के पेस्ट ने ड्राई होके सूख करके एक सॉलिड शेप ले ली। कौन सी? वो एग्जैक्ट शेप जो हमने वैक्स वायर से बनाई थी। अब ये पेस्ट जो है वो एक मोल्ड का काम करेगी, वो अंदर से वो खाली हो चुका है क्योंकि अंदर उसके वैक्स थी, उस वैक्स को हमने हीट करके बाहर निकाल दिया। अब इस पूरे के पूरे क्ले और सैंड के मोल्ड के अंदर कोई भी मोल्टन मेटल डाली जाती है, कोई पिघला हुआ धातु डाला जाता है। जैसे ही वो इसके अंदर जाता है, ये मोल्ड जो है उस शेप में बना होता है कि वो मोल्टन मेटल जो है वो अंदर जाके सेट हो जाता है और एग्जैक्टली वो शेप जो हमने वैक्स वायर्स से बनाई थी वही शेप जो है वो ये मोल्टन मेटल ले लेता है। इसको कहा जाता है लॉस्ट वैक्स टेक्निक। दोस्तों क्यों कहा जाता है इसको लॉस्ट वैक्स टेक्निक? इस पूरे के पूरे प्रोसेस में सबसे इंपॉर्टेंट था ये वैक्स, और एक स्टेप में हमने इस वैक्स को गर्म किया और इस वैक्स को हमने उस टाइनी होल से बाहर निकाल दिया, यानी कि उस वैक्स का हमने इस्तेमाल किया और उसके बाद वो वैक्स वहां से चला गया, द वैक्स वाज लॉस्ट। इस वजह से इसे लॉस्ट वैक्स टेक्निक कहा जाता है। ये डोकरा आर्ट जो है ये ओरिजिनेट हुई थी वेस्ट बंगाल में और धीरे धीरे यहाँ के जो ट्राइबल पीपल हैं वो इसको आगे के जगहों में लेकर गए। यहाँ से ये ट्रेवल करते हुए समय के साथ झारखंड, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और केरला एंड राजस्थान तक भी पहुंच गई। छत्तीसगढ़ में डोकरा आर्ट जो है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इसी डोकरा आर्ट से, इस पूरे के पूरे प्रोसेस से इस प्रकार की ये बोट जो है वो बनाई गई जो कि प्रधानमंत्री द्वारा गिफ्ट की गई डेनमार्क के क्राउन प्रिंस। तो दोस्तों ये सबसे पहला ऑब्जेक्ट था जिसको डोकरा आर्ट, डोकरा बोट आर्ट कहा गया। ये सबसे पहला गिफ्ट था। इस डोकरा आर्ट की इंपॉर्टेंस जो है वो काफी ज्यादा हिस्टोरिकल है। वो कैसे दोस्तों, वैक्स कास्टिंग और डोकरा आर्ट से बनाए जाने वाले आर्टिफैक्ट्स का अगर हम सबसे प्राचीन उदाहरण देखें, मोहनजोदाड़ो में जो लेजेंडरी डांसिंग गर्ल का फिगर है, आपने बहुत बार पढ़ा होगा, जो आर्टिफैक्ट्स मिले थे इंडस वैली सिविलाइजेशन, सिंधु घाटी की सभ्यता में, उसमें एक इंपॉर्टेंट आर्टिफैक्ट था, एक नृत्य करती हुई लड़की का आर्टिफैक्ट, जो डांसिंग गर्ल थी, जो मोहनजोदाड़ो में मिला था। ये आर्टिफैक्ट डांसिंग गर्ल का जो है वो इसी लॉस्ट वैक्स टेक्निक से बनाया गया था। तो हिस्टोरिकली काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और छत्तीसगढ़ में ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट आर्ट मानी जाती है। दोस्तों दूसरा गिफ्ट जो माननीय प्रधानमंत्री द्वारा दिया गया वो है a silver meenakari bird figure from Banaras. Banaras में प्रसिद्ध मीनाकारी बर्ड फिगर ये किसको दिया गया? ये डेनमार्क के क्राउन प्रिंसेस मैरी को दिया गया। माननीय प्रधानमंत्री जी ने डेनमार्क के प्रिंस को गिफ्ट करा ये डोकरा बोट, और जो क्राउन प्रिंसेस हैं उनको गिफ्ट करा ये मीनाकारी बर्ड फिगर। दोस्तों कुछ इस तरीके का ही ये बर्ड फिगर, क्या इसकी स्पेशलिटी है वो हम समझेंगे। ये सिल्वर मीनाकारी बर्ड जो है ये बनारस में काफी ज्यादा फेमस आर्ट है। इसके लिए इस्तेमाल होता है सिल्वर का। ये एक सिल्वर एनेमलिंग टेक्निक है, सिल्वर के ऊपर एनेमल पेंट किया जाता है और इसका ओरिजिन जो है वो पर्शिया में हुआ था। ओवर द पीरियड पर्शिया से ये आर्ट जो है वो हिंदुस्तान में पहुंची थी। यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट होता है सिल्वर शीट्स के ऊपर अलग-अलग रंगों का, खास करके पिंक कलर का इस्तेमाल। जितने भी इस तरीके के बनारस के मीनाकारी, सिल्वर मीनाकारी प्रोडक्ट्स होंगे उसमें पिंक कलर का इस्तेमाल सबसे ज्यादा देखने को मिलेगा। इसमें होता क्या है, एक सिल्वर की शीट ली जाती है, सिल्वर बेस शीट होती है, जिसको एक मेटेलिक बेस के ऊपर जोड़ा जाता है। मतलब देखिए ये मेटेलिक बेस है और इसके ऊपर पहले एक सिल्वर शीट जोड़ी जाती है जिसको धीरे-धीरे हैमर से फिर अलग-अलग शेप्स दी जाती है। जैसे यहां पर इस शीट को एक स्पैरो की शेप दे दी गई है, उसके बाद इसमें कलर्स किए जाते हैं। इसे कहा जाता है सिल्वर मीनाकारी आर्ट। और यहां पर सिल्वर मीनाकारी आर्ट से एक चिड़िया, एक पक्षी का जो आर्टिफैक्ट है ये बनाया गया था और ये गिफ्ट किया गया है प्रिंसेस को। ये फिनिश्ड प्रोडक्ट जो है जब पूरा का पूरा शेप तैयार हो जाता है उसके बाद इसको सजाया जाता है सेमी प्रीशियस स्टोन्स और पर्ल्स के साथ में, मोती आदि के साथ इसको सजाया जाता है। ये दूसरा गिफ्ट था। थर्ड गिफ्ट जो है वो माननीय प्रधानमंत्री जी ने डेनमार्क की क्वीन मैगर मार्गरेट को दिया है। डेनिश क्वीन मार्गरेट जो है उनको माननीय प्रधानमंत्री जी ने गुजरात की रोगन पेंटिंग दी है। जो लोग इसके बारे में जानते हैं रोगन पेंटिंग दरअसल क्या है, गुजरात के कच्छ में इस पेंटिंग को या इस आर्ट को प्रैक्टिस किया जाता है। दोस्तों इस प्रकार की ये पेंटिंग होती है, काफी ज्यादा डिटेल्ड प्रोसेस है, लेबोरियस प्रोसेस है, क्योंकि ये सारा का सारा डिजाइन जो है वो हाथ में, हाथ से बनाया जाता है। ये एक लेबोरियस और स्किलफुल काम है, इसके लिए बहुत ज्यादा कुशल जो है वो चाहिए, होना चाहिए व्यक्ति। इसमें क्या होता है दोस्तों, जो क्राफ्ट है ये बनता है paint made from boiled oil and vegetable dyes, बिल्कुल नेचुरल कलर्स, वेजिटेबल डाइज और ऑयल से इसको बनाया जाता है। It is done using a metal block, या तो एक मेटल ब्लॉक से प्रिंटिंग की जाती है, जैसे मेटल ब्लॉक पे कोई शेप है उसके ऊपर पेंट लगा के उसको कपड़े पे जो है वो, अ, प्रिंट किया जाएगा, या फिर स्टाइलस से। स्टाइलस दरअसल एक पेंट ब्रश होता है। ज्यादातर ये पेंटिंग जो है वो हाथ से पेंट ब्रश की मदद से की जाती है। ये रोगन पेंटिंग वर्ड जो है वो पर्शिया से आया है, क्योंकि रोगन शब्द का अर्थ होता है ऑयल। आप सभी ने सुना होगा, हम कहते हैं अपने घर पे रंग रोगन करा लीजिए, तो रोगन जो है वो ऑयल पेंट से संबंधित है। पर्शिया से करीब 300 साल पहले ये आर्ट जो है ईरान से गुजरात में कच्छ में पहुँची थी। यहाँ पर कैस्टर ऑयल जो है उसको नेचुरल कलर्स के साथ मिक्स किया जाता है। नेचुरल कलर वेजिटेबल ऑयल से लिए जाते हैं, वेजिटेबल डाइज से लिए जाते हैं, और इन कलर्स को फिर एक मेटल स्टाइलस जिसे कलम कहा जाता है उससे, अ, पेंट किया जाता है। दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, एक कलम या मेटल पेन जैसा होता है जिसको कलर में भिगो भिगो कर ये डिजाइन बनाए जाते हैं। दोस्तों ध्यान रखिएगा, ये पेन जो है, ये कलम जो है, ये कपड़े को टच नहीं करता। इस पेन से हल्के हल्के फाइन बारीक धागे की तरह ये पेंट जो है वो कपड़े के ऊपर गिरता है और उससे डिजाइन बनते हैं। ये मेटल रॉड जो है it never comes in contact with the fabric. जैसे ये फैब्रिक तैयार होता है, दोस्तों ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं दरअसल ये किस तरीके से बनती है, पेंट की मदद से, स्टाइलस की मदद से वन हाफ आधा हिस्सा जो है वो पेंट किया जाता है और बाद में इस ऑब्जेक्ट को, इस कपड़े को फोल्ड कर दिया जाता है। अब यहाँ पर अगर हमने गीला पेंट लगाया है, कोई भी डिजाइन बनाया, जब हम इस कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करेंगे तो यही एग्जैक्ट इंप्रेशन दूसरी ओर भी बन जाएगा, दूसरी ओर भी छप जाएगा। तो बिल्कुल ज्योमेट्रिक फिगर जो है वो बनता है। वन हाफ को पेंट किया जाता है और दूसरे हाफ को फोल्ड करके वही कलर जो है उस पे भी आ जाता है, जिस वजह से exactly same shape same figure जो है वो यहाँ पर बनती है। तो ये है गुजरात की रोगन पेंटिंग, इसको गिफ्ट किया गया। जब फोल्ड करते हैं तो एग्जैक्ट मिरर इमेज जो है वो इसकी बन जाती है। दोस्तों जो तीसरा गिफ्ट है वो है डेनमार्क के प्राइम मिनिस्टर को, डेनमार्क के crown prince, crown princess, Denmark की क्वीन को और डेनमार्क के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनको माननीय प्रधानमंत्री जी ने गुजरात के कच्छ की एक वॉल हैंगिंग एम्ब्रॉयडरी दी है। एक प्रकार की एम्ब्रॉयडरी जिसको दीवार पे लटकाया जा सकता है, कुछ इस प्रकार की दिखती है ये वॉल हैंगिंग एम्ब्रॉयडरी। ये डेनमार्क के प्राइम मिनिस्टर को गिफ्ट की गई है। ये कच्छ एम्ब्रॉयडरी के नाम से प्रसिद्ध है। ये एक हैंडीक्राफ्ट और टेक्सटाइल सिग्नेचर आर्ट है जो कि काफी ज्यादा फेमस है गुजरात की ट्राइबल कम्युनिटी में। गुजरात के जो आदिवासी समुदाय हैं वो इस आर्ट को काफी ज्यादा प्रैक्टिस करते हैं। ये एम्ब्रॉयडरी जो है ज्यादातर महिलाओं द्वारा की जाती है कॉटन के फैब्रिक पे।
आ, सूती कपड़े पे आ, सूती कपड़े के ऊपर रेशम के धागे से नेट जो है वो बनाया जाता है, अलग-अलग डिजाइन्स बनाए जाते हैं। इसमें कलर्स ऐड करने के लिए, इसके अंदर शाइन स्पार्कल ऐड करने के लिए छोटे-छोटे मिरर्स लगाए जाते हैं, जिन्हें कहा जाता है आभला। दोस्तों ये सारी टर्म्स इंपॉर्टेंट है, अगर कभी exam में पूछ लिया जाए कि किस आर्ट में आभला इस्तेमाल होता है, तो आभला क्या है? ये स्मॉल कलरफुल मिरर्स है जो कि इन कपड़े के ऊपर डिजाइन किए जाते हैं। दोस्तों अगर आप यहां पर देखें तो एक पीस ऑफ क्लोथ के ऊपर डिजाइनिंग की गई है, उसमें छोटे-छोटे जो आपको स्पार्कलिंग दिखाई दे रहे हैं, ये दरअसल छोटे-छोटे मिरर्स है जिन्हें आभला कहा जाता है, वो इसके ऊपर लगाए जाते हैं। 2013 में कच्छ, गुजरात के कच्छ की काफी ज्यादा फेमस आर्ट है कच्छ एम्ब्रॉयडरी, इसको कहा जाता है। मार्च 2013 में इस कच्छ एम्ब्रॉयडरी को जीआई टैग भी मिला है गवर्नमेंट ऑफ india के द्वारा, यानी कि कच्छ रीजन का काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट आर्ट है और जीआई टैग इसको दिया गया है, जो इसकी क्वालिटी ऑथेंटिसिटी को वेरीफाई करता है। अगला गिफ्ट जो है वो माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा स्वीडन के प्राइम मिनिस्टर को दिया गया है। ये है केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर से, जिसमें पश्मीना का एक स्टोल है और पेपर मशी बॉक्स है। पश्मीना का एक शॉल या स्टोल जिसे कहते हैं वो दिया गया पेपर मशी के एक बॉक्स में डाल करके। तो ये दोनों ही क्या है इनके बारे में समझेंगे दोस्तों। ये पश्मीना का स्टोल है और ये है पेपर मशी बॉक्स। पश्मीना जो है वो अनडाउटेडली जम्मू कश्मीर यूटी की काफी एक्सक्लूसिव आर्ट है और विश्व भर में अपने पश्मीना स्टॉल्स और पश्मीना शॉल्स के लिए जम्मू कश्मीर जाना जाता है। स्पेशल पश्मीना स्टॉल जो है वो एक कश्मीरी गोट जो कि high altitude regions of Himalayas में पाई जाती है, उसकी वूल से ये पश्मीना शॉल बनता है। और इसकी स्पेशलिटी क्या है, ये बहुत ज्यादा गर्म होता है। अपनी क्वालिटी, अपनी स्पेशलिटी के कारण काफी महंगा बिकता है ये पश्मीना के शॉल्स और पश्मीना के स्टॉल्स, और विश्व भर में काफी ज्यादा पसंद किए जाते हैं ये पश्मीना स्टॉल्स। ये पश्मीना स्टॉल जो है वो, अ, कश्मीरी हाई एल्टीट्यूड में पाए जाने वाले गोट से लिया जाता है और इससे ये शॉल बनाए जाते हैं। इस पश्मीना के स्टोल को गिफ्ट किया गया और इसको गिफ्ट किया गया एक पेपर मशी बॉक्स में, which is hand crafted and coloured. दोस्तों पेपर मशी क्या होता है? दरअसल पेपर पल्प से अलग-अलग शेप्स बनाई जाती हैं जो कि ड्राई होने पे एक सॉलिड फॉर्म ले लेती हैं। पेपर मशी जो है अगेन ये भी ईरान पर्शिया से फोर्टीन्थ सेंचुरी में एक आर्ट फॉर्म जो है वो जम्मू कश्मीर में, खासकर कश्मीर रीजन में आया था। कश्मीर का पेपर मशी जो है वो बहुत ज्यादा फेमस है। यहाँ पर पेपर पल्प जो है उसको बनाया जाता है और उसको काफी ज्यादा डेकोरेट किया जाता है कलरफुल पेंट्स के साथ में। इससे अलग-अलग शेप्स बनाई जाती है, इससे वास बनाए जाएंगे, बाउल्स बनाए जाएंगे, कप्स हो सकते हैं, बॉक्सेस हो सकते हैं, ट्रेज हैं, बेस ऑफ लैंप्स हैं और बहुत सारी छोटी-छोटी, अ, डेकोरेटिव आइटम्स जो है इस पेपर मशी, पेपर पल्प को पेंट करके, सुखा के, ड्राई करके बनाए जाते हैं। और इस ही पेपर मशी बॉक्स में ये स्टोल जो है वो गिफ्ट करके दिया गया माननीय प्रधानमंत्री द्वारा। इसके अलावा जब माननीय प्रधानमंत्री जी फिनलैंड के प्राइम मिनिस्टर से मिले, उन्होंने फिनलैंड के प्राइम मिनिस्टर को गिफ्ट किया ब्रास ट्री ऑफ लाइफ, जो संबंधित है राजस्थान से। दोस्तों ट्री ऑफ लाइफ कुछ इस प्रकार का ब्रास का, ये ब्रास धातु का बना हुआ ये पेड़ है जो कि लाइफ को रिप्रेजेंट करता है, इसे ट्री ऑफ लाइफ कहा जाता है।
ये सिंबलाइज करता है development and growth of life को। जीवन में किस प्रकार से विकास होता है, डेवलपमेंट होती है, उसको ही रिप्रेजेंट करता है। आप इस प्रकार से देखेंगे ऊपर की ओर उठी हुई इसकी पत्तियां जो है बताते हैं कि कैसे जीवन जो है वो फैलता चला जाता है, लाइफ जो है वो बड़ी होती जाती है। Branch of trees grow and develop upwards and contains various life forms representing inclusiveness. शाखाएं जो है वो ऊपर की ओर निकलती है और यहाँ पे छोटी छोटे अगर आप ध्यान से देखें तो अलग-अलग लाइफ के स्टेजेस को रिप्रेजेंट किया जाता है। मेटल के फॉर्म में इसे कहा जाता है ट्री ऑफ लाइफ। ये जो hand crafted well decorative art of piece है इसे ट्री ऑफ लाइफ कहा जाता है, इज मेड फ्रॉम ब्रास। और क्योंकि बहुत ज्यादा छोटी-छोटी डिटेलिंग के साथ ये बनाया जाता है, it represents the excellent craftsmanship and rich tradition of India. इसके अलावा दोस्तों जब माननीय प्रधानमंत्री जी नॉर्वे के प्राइम मिनिस्टर से मिले, उन्होंने नॉर्वे के प्राइम मिनिस्टर को राजस्थान की कोफ्तगिरी आर्ट का एक ढाल जो है वो प्रेजेंट किया। आपने सुना होगा तलवार और ढाल। ढाल क्या होता है? इस तरीके का गोल आकार एक मेटल ऑब्जेक्ट होता है जो योद्धा लड़ते हुए एक हाथ में तलवार तो दूसरे हाथ में ढाल होती है। तलवार जो है वो दुश्मन पे हमला करने के लिए है, जबकि ढाल जो होती है वो दुश्मन के वार से बचने के लिए, कि दुश्मन जब तलवार से हमला करता है आप अपनी ढाल आगे कर देते हैं। तो ये आर्म्ड, अ, वेपन है, तो इसको बनाया गया है कोफ्तगिरी आर्ट में इस प्रकार से। आप देखिए दोस्तों, नॉर्मल ढाल जो है वो एक सिंपल मेटल का पीस होता है, लेकिन इसके ऊपर आपको अलग-अलग शेप्स जो है वो नजर आएंगी। एक एलिफेंट जैसी शेप इस पे नजर आ रही है। इसको बहुत खूबसूरत तरीके से डिजाइन किया जाता है। इसको तरकाशी या राजस्थान में कोफ्तगिरी आर्ट भी कहा जाता है। ये मेटल की ट्रेडिशनल आर्ट है जो राजस्थान में की जाती है। इस आर्ट फॉर्म का मतलब क्या है? It is used for decorating arms and armour. हथियार और कवच। अब ये भाला, ये जो ढाल जो है ये कवच का काम करती है, तो आर्म्स एंड आर्मर, हथियार और कवच को सजाने के लिए, क्योंकि सारे हथियार मेटल से बनते हैं, तो मेटल के ऊपर ट्रेडिशनल आर्ट फॉर्म जो है ये तरकाशी या कोफ्तगिरी कहलाती है। कोफ्तगिरी क्राफ्ट से क्या होता है दोस्तों, इस आर्ट फॉर्म का यूज किया जाता था जो रॉयल फैमिलीज थी उनके मेंबर्स जैसे राजा वगैरह थे, तो उनके वेपन्स, उनका चाहे हथियार हो चाहे उनका आर्मर हो, उनको बाकी लोगों से अलग दिखाने के लिए, क्योंकि वो राजा की तलवार है तो राजा की तलवार तो जो है वो सिपाही से अलग होनी चाहिए, अगर राजा का ढाल है तो वो ढाल सिपाही के ढाल से अलग होना चाहिए। इस वजह से जो रॉयल फैमिली मेंबर्स थे उनके वेपन्स को और उनके आर्मर्स को बाकियों से अलग करने के लिए मेटल सरफेस पे इस आर्ट का इस्तेमाल किया जाता था। इसे राजस्थान की कोफ्तगिरी आर्ट जो है वो कहा जाता है। तो दोस्तों ये अलग-अलग गिफ्ट्स हैं जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने अपने इस विजिट में अलग-अलग देशों के लीडर्स को दिए हैं, और ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि इस प्रकार के आर्ट फॉर्म जो है वो फिर exam के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि ये न्यूज के अंदर देखने को मिले।
आई होप दोस्तों हमको ये पूरा का पूरा आर्टिकल विस्तार से समझ आया होगा। अगर आप सिविल सर्विसेज के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, आप बैंकिंग एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी एग्जाम प्रिपरेशन में आप इन्वॉल्व हैं, study iq पर आपके लिए बेहतरीन स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल है। आप किसी भी कोर्स में Enrol करें, ये कोड शुभ थर्टी थ्री, इस कोड का जरूर इस्तेमाल कीजिएगा क्योंकि ये कोड आपको मैसिव डिस्काउंट study iq के सभी कोर्सेज पे दिलवाएगा। Thank you very much, all the best, keep working hard, bye bye, take care, जय हिंद।